Hi guys, hello everyone, a very good evening and welcome to lab once again. मेरे यानी Swapnil agrawal के संग अपने आज के session में जहां पे हम देखने वाले हैं इतना गजब का, इतना इंटरेस्टिंग सा टॉपिक जो कि आप लोगों को आज बिल्कुल पेन पेपर की जरूरत है ही नहीं। मैं खुद हमेशा बोलती हूं कि पेन पेपर लिए बिना मत बैठिए, लेकिन आज मैं खुद कह रही हूं कि बिना पेन पेपर लिए बैठिए और सिर्फ इस वीडियो को एंड तक देखिए। ट्रस्ट मी, आपका साइंस, आपका इंग्लिश और आपका जितना भी जनरल अवेयरनेस का भी पोर्शन है ना, वो भी इसमें चेक होता रहेगा। और इन दोनों टॉपिक्स को कंप्लीट करते करते जो 50 क्वेश्चन मैंने लिए, इन 50 क्वेश्चन को कंप्लीट करते करते आपके ये तीनों चीजें, ग्रामर, वोकैबुलरी, सॉरी आपका वोकैबुलरी, आपका साइंस और आपका जीके तीनों ही स्ट्रांग हो जाएगा, क्योंकि आज हम करने वाले हैं दो इतने गजब के टॉपिक्स जो कि हैं आपका word analogy and word classification. तो जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पे जुड़ चुके हैं ऑलरेडी, गाइस प्लीज एक बार कमेंट सेक्शन में फटाफट से क्लैरिफिकेशन, फटाफट से मुझे बता दीजिए कि ऑडियो वीडियो सब क्लियर है, जिससे कि हम आज की क्लास स्टार्ट कर सके, क्योंकि आज की क्लास में मेरा भी पेन का यूज एकदम ना के बराबर है। एंड मैं बहुत एक्साइटेड हूं आज की क्लास के लिए, क्योंकि आज हम देखने वाले हैं word analogy and word classification, जिसमें चार शब्द दिए हैं अब बताना है कि कौन सा डिफरेंट है। तो ये एक ऑलरेडी एक बहुत इजी सा टॉपिक है, लेकिन 90% स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को गलत करते हैं क्योंकि वो लोग समझ ही नहीं पाते हैं कि लॉजिक कौन सा लगाना है। तो आज उसी लॉजिक को क्लैरिफाई करने के लिए, उन्हीं सारे डाउट्स को एकदम अच्छे से एलिमिनेट करने के लिए हम आज इस क्लास में आए हैं, जहां पे word analogy and word classification का कंप्लीट रिवीजन होगा आपका पूरी की पूरी इस क्लास में। ओनली इन वन क्लास आपका दोनों ही टॉपिक्स रिवाइज हो जाएंगे completely. Yes, clear, all clear? चलो भाई, ऑल क्लियर। गुड इवनिंग जितने भी लोग आ, जितने भी लोग आ चुके हैं, गुड इवनिंग सभी को, राधे राधे। सब लोग बढ़िया से एकदम मस्त हैं? चलिए एकदम सब मस्त, पढ़ाई लिखाई बढ़िया चल रही है जी। Good evening, good evening, good evening. Okay, तो भाई चलो शुरू करते हैं फिर हम अपनी आज की क्लास, और उसमें बिल्कुल भी अब टाइम वेस्ट नहीं करेंगे जी। अरे चिंता ना करो यार, पांच मिनट लेट हुई है क्लास, दस मिनट में उधर एक्सटेंड कर दूंगी, लेकिन आज जितने क्वेश्चन है पचास के पचास क्वेश्चन पूरे करके ही उठेंगे आज यहां से। और आप सबको भी, जितने भी लोग यहाँ पे आज मेरे संग पूरी क्लास अटेंड करने के लिए एकदम तैयार हैं, सब के सब एक बार लाइक बटन पे क्लिक कर दो कि यस मैम आज हम आपके साथ पूरी क्लास में बने रहेंगे, पूरे एक घंटे बैठेंगे और पूरे एक घंटे लगातार कॉमेंट कर करके पूरे कॉमेंट बॉक्स को भर देंगे, स्पैम नहीं करेंगे, आंसर्स करेंगे। जितने भी लोग आज रेडी हैं कि सबके सब आज पूरी क्लास मेरे संग देखने वाले हैं, सब लोग लाइक बटन पे क्लिक करके अपनी हाजिरी लगा दो, अपनी अटेंडेंस लगा दो।
चलो आइए चलिए शुरू करते हैं, बिल्कुल भी समय बर्बाद नहीं करेंगे। इससे पहले कि आप लोगों को हम क्लास के स्टार्ट साथ प्रोसीड करें, मैं बता दूं कि यहाँ पे जो हमारी क्लासेस होती हैं, बैंक की क्लास होती है साढ़े बारह बजे मेरी रीजनिंग की, और एसएससी की होती है साढ़े चार बजे रीजनिंग की, ठीक है। और यहाँ पे जितनी भी क्लास होंगी, जो क्लास हम आज देखेंगे, क्योंकि ये क्लास आज मैक्सिमम थ्योरी पोर्शन पे है, प्रैक्टिकल इसमें बहुत कम है, तो इस पूरे क्लास की पीडीएफ आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर, जिसका नाम है माई स्टडी lab, ठीक है। माई स्टडी lab पर आपको ये पूरी क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम अपने आज के टॉपिक की, word classification and word analogy. दो टॉपिक्स हैं और दोनों के ही 25-25 क्वेश्चन लगभग हम प्रैक्टिस करेंगे क्लास में। अब आप देखो कितने टाइप के क्वेश्चन पूछता है भाई। साइंस रिलेटेड क्वेश्चन एग्जामिनर पूछ लेता है, geography related, animal, human, sports, work related, study related, English vocabulary, instrument से रिलेटेड, रॉ मटेरियल, ऑड इवन, या फिर मिसलेनियस क्वेश्चंस भी पूछता है आपसे। अब इतने टाइप के क्वेश्चंस हैं भाई, देख के ही चक्कर आ गया। इतने टाइप के क्वेश्चंस हैं, हर टाइप के क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। चलिए आइए शुरुआत करते हैं हम अपने word analogy के पहले सवाल की। और पहला सवाल आपका गिवन है दस सेकंड का। चलो जल्दी से देख के आंसर करो, दस सेकंड से ऊपर के सवाल ही नहीं है आपके ये सारे। चलिए आइए देखते हैं यार। देखो प्रेशर है, अ, आ, जो आपका प्रेशर को मेजर करने के लिए, जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है उसको मेजर करने के लिए इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है बैरोमीटर। तो ओडोमीटर जो होता है वो इंस्ट्रूमेंट, देखो इंस्ट्रूमेंट लिखा है बाद में, पहले लिखा है वो यूनिट जिसको मेजर किया जाता है इस इंस्ट्रूमेंट से। तो ओडोमीटर से हम किसको मेजर करते हैं? ओडोमीटर जानते हो क्या होता है? जब गाड़ी चलाते हो, बाइक हो चाहे स्कूटी हो चाहे आपका कार हो, जब कुछ भी आप चलाते हो, तो जो एक लगा होता है ना स्पीडोमीटर के बगल में डिस्टेंस जो बताता है कि इतनी डिस्टेंस आपकी गाड़ी चल चुकी है, that instrument is called odometer. तो वो जो इंस्ट्रूमेंट होता है वो डिस्टेंस मेजर करता है। तो जो एक्चुअली में ओडोमीटर होता है वो क्या होता है? It is an instrument used to measure distance. Distance यानी कि ऑप्शन नंबर बी दूरी बिकम्स द करेक्ट आंसर, ठीक है। बी दूरी हो गया क्वेश्चन का सही जवाब। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए। अच्छा एक और चीज जो सबसे अच्छी चीज मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे कर रखी है, जो कि आपको मिलेगा पीडीएफ के फॉर्म में। मेरे लिए पॉसिबल नहीं है हर एक ऑप्शन को समझाना, इसीलिए हर एक ऑप्शन का एक्सप्लेनेशन आपको मिलेगा पीडीएफ के फॉर्म में। ओडोमीटर डिस्टेंस, जैसे हाइग्रोमीटर जो ऑप्शन था ना, हाइग्रोमीटर ह्यूमिडिटी हाइग्रोमीटर मेजर करता है, विंड मेजर करता है एनीमोमीटर, ठीक है। तो इस तरीके के चीजें जो हैं आपकी वो आपको पीडीएफ के फॉर्म में मिलेंगी। So do not worry about the options, PDF में सब मिलेगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। Sunflower is related to yellow, blood is related to what? Timer चलाने का भी मन नहीं कर रहा है भाई, पांच सेकंड में जवाब दो। चलो five four three two one zero. Sunflower यानी कि सूरजमुखी का कलर कौन सा होता है? सनफ्लावर येलो कलर का एक फ्लावर होता है, और जो ब्लड है, ब्लड का कलर क्या होता है? रेड, यानी कि ऑप्शन नंबर सी लाल बिकम्स द करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए और आंसर करिए, दस सेकंड का सवाल। चलो फटाफट से स्टार्ट हो जाओ।
नहीं, फिर दो, नहीं बिल्कुल रॉन्ग है आपका, ओडोमीटर आपका डिस्टेंस होता है। देखो इंसुलिन क्या है, इंसुलिन एक हार्मोन है, और पेप्सिन क्या है, पेप्सिन एक एंजाइम है। Pepsin enzymes, option number A is the correct answer. ये डाइजेशन, स्टमक और विटामिन्स तो एकदम ही बेकार ऑप्शंस है, इन तक तो जाने की ही जरूरत नहीं थी। एंजाइम है जिस तरीके से इंसुलिन एक हार्मोन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। बिल्कुल नेक्स्ट क्वेश्चन पर जल्दी से आते हैं और बताइए। देखिए फाइव पेंटागन एंड बताइए आंसर इसका क्विकली। जी एंजाइम सही जवाब था। चलो आंसर करो फटाफट, टेन सेकेंड्स ओनली। चलो फाइव पेंटागन, पेंटागन क्या होता है? पेंटागन एक ऐसा आ, कह सकते हो आप एक ऐसा फिगर है जो कि फाइव साइड से बनता है। पेंटागन मतलब पांच साइड वाला फिगर, तो उसी तरीके से ऑप्शन में आपको देखना है रेक्टेंगल एक फोर साइड वाला फिगर होता है। Option number A becomes the correct answer. कुछ लोग यहाँ पे अब गलती करेंगे ट्रायंगल और थ्री मार्क करके, गलत होगा आपका, क्योंकि ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन में आपको गिवन है पहले नंबर और उसके बाद में फिगर का नाम, और ऑप्शन नंबर बी यानी कि अगर आप बात करो ट्रायंगल की तो ट्रायंगल में पहले ही फिगर दे दिया उन्होंने, बाद में दिया नंबर, है ना, और पहले नंबर देना था तो पहले नंबर आपका ऑप्शन नंबर ए में था, तो फोर रेक्टेंगल होगा सही आंसर, ना कि ट्रायंगल और थ्री। ठीक है, ट्रायंगल और थ्री गलत हो जाएगा जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन फिर से फिजिक्स, थोड़ा बहुत फिजिक्स है, जल्दी से देखो बताओ quickly answer. Ampere electric current and fathom, बताओ एम्पियर क्या होती है? यूनिट होती है टू मेजर इलेक्ट्रिक करंट। उसी तरीके से जो फैथम है वो क्या है बताओ, जानते हो कि नहीं? इट इज यूज टू, मतलब it is the unit that is जो कि आपका डेप्थ ऑफ वाटर को मेजर करती है, ठीक है, डेप्थ ऑफ वाटर, क्योंकि साउंड लेवल को तो हमारा देखो साउंड लेवल डेसिबल्स, ठीक है, एम्पियर तो यूनिट है ना, साउंड तो हम लोग डेसिबल में मेजर करते हैं, फिर उसके बाद वर्क और एनर्जी जूल में मेजर करते हैं, ये तो आपका ऑप्शन ही से हट गया। Option number A depth of water, depth of water, option number A is the correct answer. देखो कई बार यहाँ पे क्या होता है कि आपको पता नहीं है फैथम, फैदम एक्चुअली में क्या मेजर करता है, लेकिन बाकी के ऑप्शंस तो पता है ना आपको। आपको पता है फ्रीक्वेंसी कोई यूनिट नहीं होती है, यूनिट आपको आंसर करना है तो फ्रीक्वेंसी पहली चीज तो कोई यूनिट है नहीं। साउंड लेवल को मेजर करने के लिए हम यूज करते हैं आ, आपका डेसिबल, और वर्क और एनर्जी के लिए जूल, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर ए ही बचा आपके पास और वही हो गया आपके क्वेश्चन का सही आंसर जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Cone is related to ice cream in the same way bowl is related to what? जल्दी से बताओ, five seconds, come on, five four three two One zero and time's up. Cone यार आइसक्रीम खाने जाते हो पूछता है कप में खाओगे या कोन में, है ना? कोन में आइसक्रीम खाते हो। उसी तरीके से बोल में क्या है, जब कहीं भी आप जाते हो रेस्टोरेंट्स में, होटल्स में, तो बोल में आपको सूप मिलता है, ठीक है। बोल में आप वाली चीजें लेते हो ना जो तरी वाली होती हैं, आई मीन जो जो रसदार होती हैं, जो ग्रेवी वाली चीजें होती हैं, तो वो आप लेते हो ना। आपके ऑप्शन में बाकी कुछ तो था ही नहीं ग्रेवी वाला खाने का, एक ही ऑप्शन था सूप, तो सूप हो गया आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। A is the correct answer ji. Next question पर आते हैं। अगला देखो यार, फैन इलेक्ट्रिसिटी। चलो बढ़िया सवाल है, क्विकली आंसर क्वेश्चन नंबर टेन, जल सॉरी क्वेश्चन नंबर टेन ही, क्वेश्चन नंबर सेवन इन टेन सेकेंड्स, जल्दी से आंसर करिए। ओके, चलिए इसको पॉज करते हैं एंड लेट्स सी। देखो फैन इलेक्ट्रिसिटी, पंखा जो है वो बिना इलेक्ट्रिसिटी के, बिना बिजली के नहीं चलता। उसी तरीके से कूलर बिना पानी के, भाई अगर बत्ती नहीं आएगी ना तो चाहे लाख पानी भर लो, कूलर नहीं चलेगा, ठीक। पेट्रोल और फ्यूल, पेट्रोल तो एक तरीके का फ्यूल है। बाइक बिना किक के, अगर किक मारते रह जाओ और पेट्रोल नहीं भरा है ना तो बाइक नहीं चलेगी। और व्हीकल्स, ये अब सही आंसर बचा आपका ऑप्शन नंबर डी की व्हीकल्स, जो भी व्हीकल्स हैं वो बिना डीजल के, डीजल हो पेट्रोल हो कुछ भी हो यार, यहाँ पे ऑप्शन में ऑप्शन नंबर डी हो गया आपके क्वेश्चन का सही जवाब, ठीक है। D is the correct answer. बोलो मजा आ रहा है? देखो ऐसे क्वेश्चंस आपने देखे एग्जाम में पूछे जरूर जाते हैं, जितने बार एग्जाम में पूछे जाते हैं गलतियां होती हैं, और इसीलिए मैंने कहा बिना पेन पेपर के आज का आपको पूरा अटेंड करना है। Country president state what, come on five seconds, polity का सवाल है, गलत किया तो अमन सर को सीधा शिकायत होगी। चलो जल्दी से बताओ, सीधा अमन सर के पास शिकायत जाएगी जिसने जिसने गलत किया, मैं बता रही हूँ, नाम मुझे याद रहते हैं सारे। चलो देखो यार, प्रेसिडेंट कंट्री नॉमिनल हेड होता है प्रेसिडेंट, ठीक है। स्टेट का नॉमिनल हेड कौन होता है? गवर्नर, यानी कि राज्यपाल। Option number A becomes the correct answer, ठीक है, A is the correct answer. मजा आ रहा है यार, तो सबके सब दिल खोल के लाइक करो, और अगर अभी तक नहीं किया है तो। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Litre volume hectare what, five seconds again, five four three two one zero and time's up. Litre क्या है? वॉल्यूम को मेजर करने के लिए यूनिट है लीटर। हेक्टेयर क्या है? एरिया को मेजर करने की यूनिट यार, area. Option number A is the correct answer, ठीक है जी, A is the correct answer, बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अब देखो इसके अलावा जो बाकी के ऑप्शन है, टाइम है, मास है, फोर्स है, इन सबसे रिलेटेड आपको देखो जो रिलेशन है ना वो आपको थ्योरी के फॉर्म में दिया है, मैं समझा तो रही हूँ, थ्योरी के फॉर्म में दिया भी है आपको। चलिए पेपर पेन नेक्स्ट बताइए, दस सेकंड का सवाल।
ओके, चलिए पॉज करते हैं। आप देखो पेन है और पेपर लिखा है। अब मेरी बात समझिएगा कि पेपर पर आप पेन से लिखते हो, पेपर के ऊपर, तो उसी तरीके से ब्लैक बोर्ड के ऊपर आप चौक से लिखोगे ना, तो option number A black board chalk become the correct answer. बोलो क्लियर है? Black board chalk is the correct answer. चलिए ग्रेट, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Greedy is related to generous in the same way vindictive is related to what. चलो पंद्रह सेकंड का टाइम ले लो और आंसर करो। देखिए क्या कहा था मैंने कि आपकी वोकैबुलरी भी प्रिपेयर होगी इससे थोड़ी बहुत। चलिए ग्रीडी का मतलब देखो क्या होता है, लालची। जेनरस का मतलब क्या होता है, जो दिल खोल के काम करे, उदारता जिसके अंदर भरी हो, जेनरोसिटी जिसके अंदर भरी हो, that is generous. और ग्रीडी मतलब होता है वो इंसान जो बहुत लालची हो, ठीक है। तो क्या हो गया यार, दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट हो गए ना, ये दोनों एंटोनिम्स गिवन है, ऑपोजिट गिवन है। उस तरीके से आपको विंडिक्टिव का ऑपोजिट बताना था। अब विंडिक्टिव का ऑपोजिट क्या होता है तब तक आप नहीं बता सकते हो जब तक आपको विंडिक्टिव का मतलब ना पता हो। तो विंडिक्टिव एक्चुअली देखो हिंदी देखोगे तो तुरंत बता दोगे, अदरवाइज विंडिक्टिव का जो मतलब होता है ना प्रतिशोधी, जो बहुत ज्यादा एकदम बदला लेने पर उतारू हो कि हमें बदला लेना ही लेना है, that's someone vindictive. अब वो विंडिक्टिव है, उसे बदला लेना ही है, प्रतिशोधी है वो, वो बिना बदला लिए नहीं मानने वाला है। उसका ऑपोजिट क्या होगा, जिसको बदला नहीं लेना, जो एकदम सिंपल रहेगा, जिसको कोई मतलब नहीं है, जो माफ कर देगा, मर्सीफुल यानी कि कृपालु। ऑप्शन नंबर ए हो गया आपका सही आंसर, ठीक है। A becomes the correct answer of this question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए और बताइए। Dice is related to cube in the same way ball is related to what. चलो पांच सेकंड का सवाल जल्दी से, five four three two one zero and time's up. देखिए डाइस क्या है, डाइस मतलब पासा। अभी हम करेंगे भी ये सवाल, मुझे याद है कई सारे स्टूडेंट बोलेंगे मैम क्यों, मैम प्लीज डाइस करा दीजिए, मैम डाइस रिवाइज करा दीजिए। तो डाइस का रिवीजन भी होगा आपकी अभी क्लास में, लेकिन मैं बता दूं डाइस जो होता है, जो पासा होता है वो क्यूब के शेप का होता है ना, क्यूबिकल शेप होता है उसका। तो उसी तरीके से बॉल जो होती है आपकी गेंद, उसका क्या शेप होता है, स्फीयर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए गोला, ठीक, करेक्ट आंसर गोला। एक जगह भी है गोला गोखरानाथ, कोई है यहाँ पे एनीबडी फ्रॉम गोला गोखरानाथ या फिर उसके अगल बगल के एरिया से, सीतापुर या लखीमपुर कहीं से, मतलब यूपी में है ये सारी जगहें, अब जो यूपी के बाहर वाले हैं उनको नहीं पता है, ठीक है। कोई हो यहाँ पे तो जल्दी से बताना कमेंट सेक्शन में। चलिए आते हैं, candle is related to wick in the same way pen is related to what. Come on, five seconds again for this question.
पांच, चार, तीन, दो, एक और समय समाप्त। चलिए आते हैं इस क्वेश्चन पे। कैंडल विक, विक क्या होती है यार? वो जो मोमबत्ती के अंदर वो जो धागा टाइप का नहीं पड़ा होता है जिसको जलाने से एक मतलब मोमबत्ती एकदम जल जाती है, दैट्स विक। वो जो पतली सी धागा होता है उसे कहते हैं विक। मतलब, और लिखा है आपका पेन। अब देखो विक नहीं होगी तो कैंडल का कोई काम नहीं है। तो पेन जो है ना, पेन एक्चुअली में विक क्या होता है, विक जब जलेगी तो मोमबत्ती जलेगी, विक को जब जलाओगे तो उसी तरीके से पेन में जब जो निब होती है, उसकी पेन की निब जो ऊपर पॉइंटेड पोर्शन होता है, दिस थिंग जो रिफिल का पॉइंटेड पोर्शन होता है, उसी से तो लिखते हो, वो नहीं चलेगा तो पेन का कोई मतलब ही नहीं है। तो विक मतलब आपका निब हो गया, option number B correct answer. जी बी है सही answer. Ink pot, ink pot का क्या मतलब है? जब निब ही नहीं होगी। पायलट पेन लाते थे बचपन में, बताओ सबने पायलट पेन खरीदा होगा जीवन में, एक ना एक बार तो खरीदा होगा। नहीं पायलट पेन खरीदा अगर तो जेल पेन से लिखते होगे। एडजेल अचीवर फेवरेट पेन हुआ करता था मेरा, और एक पायलट पेन, दोनों ही फेवरेट हुआ करते थे। पायलट पेन की निब बहुत जल्दी टूटती थी, बहुत ही जल्दी, मतलब लेके आओ वो गिरता था चट से उसकी निब टूटती थी। अब निब टूट गई, चाहे आप इंक पॉट ले आओ, चाहे उसमें कितनी भी इंक भर दो, उसकी कोई वैल्यू है क्या? नहीं, क्योंकि उसकी निब ऑलरेडी टूट चुकी है। तो निब ही होगा इस क्वेश्चन का आंसर, ना तो इंक पॉट और पेंसिल और लाइट का तो कोई मतलब ही नहीं है। ठीक है, सब लोग एक बार कमेंट सेक्शन में अपने बचपन का फेवरेट पेन जरूर बताना। अभी तक मेरा फेवरेट पेन पायलट पेन ही है, मतलब अभी भी अगर मुझे कहीं यूज करना होता है तो मैं पायलट पेन ही यूज करती हूँ। And one of my student sent me a pen, बहुत अच्छा सा पेन था मॉन्ट ब्लैंक का, बहुत खूबसूरत सा पेन है। साइन करने के लिए I use that pen and लिखने के लिए I use that Pilot pen always. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए और जवाब दीजिए। Furniture is related to carpenter in the same way clothes is related to what? भाई जल्दी से, पांच, चार, तीन, दो, एक और शून्य, समय समाप्त। फर्नीचर यानी कि जो आपका जितने भी आपके ये सब टेबल और जितने भी सोफा या कुर्सी वुर्सी जो होती है लकड़ी वकड़ी की, इसका काम कौन करता है? बढ़ई यानी कि आपका कारपेंटर। उसी तरीके से कपड़ा कौन सिलता है? दर्जी। दर्जी यानी कि tailor. Option number C becomes the correct answer. ठीक है जी। राइटोमीटर चले ज्यादा ऐसे करके कोई ऐड आता था ना, राइटोमीटर, एकदम उसमें मीटर भी तो एक बना रहता था छोटा सा। जी राइटोमीटर है पेन, बहुत बढ़िया। तीन रुपए वाला, use and throw, trust me one of the best pens. चलिए brick house twigs what, quickly five seconds.
इतने सारे पेन के ब्रांड्स एक साथ मैंने देख लिए, जल्दी आंसर करिए। Big house twigs what, come on, 5 seconds again, 5 4 3 2 1। हम लोग के जो घर होते हैं, जो घर नॉर्मली बनते हैं बिना ईंटों के नहीं बनते, ईंटों से बनता है घर, ठीक है। उसी तरीके से ट्विग्स यानी कि जो छोटी छोटी टहनियां होती हैं उनसे घोंसला बनता है आपका, यानी कि nest. Option number C correct answer हो गया ना। टहनियां यानी कि ट्विग्स से बनता है नेस्ट, उसी तरीके से जिस तरीके से ब्रिक्स से बनता है हाउस, ठीक है। Option number D is the correct answer. कुछ लोग कह रहे हैं ट्री, ट्री नहीं बेटा, समझो पेड़ के जो वो होती हैं टहनियां, छोटी छोटी जो लकड़ियां होती हैं, चिड़िया उनको चूंगती है, ले जाती है और एक स्टेम पे या फिर एक, आ, एक डाल पे बनाती है अपना घोंसला, ठीक है। वो घोंसला ऑप्शन नंबर सी नेस्ट है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, कैलेंडर ईयर। अच्छा ये क्वेश्चन थोड़ा दिमाग लगा के आंसर करने वाला है, इसीलिए 15 सेकंड का टाइम है आपके पास, देखिए और जवाब दीजिए। देखिए कैलेंडर ईयर है ना, कैलेंडर से ईयर देखो साल में होते हैं महीने, महीनों में हफ्ते, हफ्तों में दिन। साल भर की पूरी इंफॉर्मेशन आपको मिलती है कैलेंडर में, है ना। उसी तरीके से टाइम की पूरी इंफॉर्मेशन, चाहे कितना घंटा हो, चाहे कितना मिनट हो, चाहे कितना सेकंड हो, ये सब आपको मिलता है क्लॉक में। तो ऑप्शन नंबर सी हो गया सही आंसर, क्लॉक एंड टाइम, ठीक है। Clock time is the correct answer ji. Next question पर आते हैं। अगला क्वेश्चन, जैको जै, जैकॉल हाउल रेन what, बताओ। साउंड प्रोड्यूस पे क्वेश्चन है। बचपन में ये सारी चीजें हम लोग पढ़ते थे। जैकॉल जो है आपका वो हाउल करता है, उसकी साउंड है, तो बारिश की, वर्षा की क्या साउंड होती है, जल्दी से बताओ। हसल, थंडर, पैटर या drops. Quickly come on, 5 seconds, 5 4 3 2 1 and time's up. देखो बारिश जब गिरती है तो पटपट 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 आवाज आती है, बहुत तेज गिरती है, ठीक है, तो पटपटाने की आवाज आती है ना, पटपटाहट है। Option number C patter, option number C becomes the correct answer, ठीक है। बारिश जब होती है तो बढ़िया सी आवाज आती है। नहीं थंडर कैसे हो सकता है आंसर? थंडर तो होता है गरजना बादलों का, बादल जब गरज जाते हैं उनके बाद बरसते हैं, ठीक है। गरजने की आवाज को कहते हैं थंडर, बारिश की आवाज को थंडर थोड़ी ना कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, जवाब दीजिए। Vitamin A carrot, vitamin C what? 5 seconds quickly, 5 4 3 2 1 0 and time's up. Vitamin A मिलता है कैरेट में, उसी तरीके से विटामिन सी मिलता है आपको खट्टी चीजों में। विटामिन सी खट्टी चीज, यानी कि खट्टी चीज ऑप्शन में कौन सी गिवन थी? Orange. Orange option number D becomes the correct answer of this question, संतरा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, हाइव बी, हाइव ऑफ बी। अब ये क्वेश्चन बढ़िया है, जो हम लोगों की प्री प्राइमरी वाली क्लासेस होती है ना, उसमें पढ़ते हैं ये सारी चीजें। चलिए बहुत बढ़िया। अब आप देखो यहाँ पे क्वेश्चन आपका बहुत ही सिंपल सा था। मैंने क्यों कहा थोड़ा टाइम लगा के देखना, क्योंकि यहाँ पे आपको दिमाग लगाना पड़ सकता है। बचपन में जो चीजें पढ़ी थी उसका बहुत पहले पढ़ी थी। हाइव भी, हाइव क्या होता है? छत्ता मधुमक्खी का। पहला वाला है हैबिटेट, मतलब उसका घर, दूसरे वाले का घर है पहला वाला। अब आप देखो हेयर जो यानी कि जो खरगोश होता है उसका घर है ना बिल, ऑप्शन नंबर ए सही जवाब हो गया, burrow hare, correct answer, A is the correct answer. कुछ लोग कह रहे हैं डी, स्टेबल काउ। स्टेबल यानी होता है अस्तबल, अस्तबल में घोड़े रहते हैं, गाय नहीं रहती हैं, ठीक है, घोड़े रहते हैं अस्तबल में। डी कौन कह रहा है आंसर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए और जवाब दीजिए। अच्छा देखो बाकी आपको ऑप्शंस में दिख जा रहे हैं, बाकी के ऑप्शंस में आपको आंसर। हाइव मधुमक्खी का छत्ता, बरो यानी कि हेयर, स्टेबल में हॉर्स, मैंने कहा था ना, स्टाई यानी कि जो सुअर बाड़ा होता है उसमें रहते हैं पिग्स, सुअर। फिर है बायर आपका यहाँ रहता है, यहाँ रहती है cow, kennel dog and aerie जिसे कहते हैं वो है ईगल का हैबिटेट, ठीक है। एकदम कसम से प्री प्राइमरी टीचर वाली फीलिंग आ गई थोड़ी देर के लिए। चलिए thermometer, temperature, lactometer, what, quickly answer, five seconds, come on, five four three two one zero and time's up. चलिए थर्मोमीटर, यार बुखार आता है, थर्मोमीटर का इस्तेमाल करते हो मेजर करने के लिए। लैक्टोमीटर, लैक्टोमीटर में याद रखिएगा लैक्टोस आपने पढ़ रखा है, लैक्टोस वर्ड सुन रखा होगा। लैक्ट मतलब लैक्ट जहां पे भी आ गया, ये जो प्रीफिक्स है ना, इसका मतलब हो जाता है मिल्क, ठीक है, इसका मतलब हो जाता है मिल्क से रिलेटेड। और लैक्टोमीटर एक्चुअली में यूज किया जाता है मिल्क की डेंसिटी को मेजर करने के लिए, ठीक है। Lactometer is an instrument which is used to measure the density of milk. तो ये हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही answer, relative density of milk, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए और जवाब दीजिए। Kidney is related to excretion, heart is related to what? यहाँ पे प्यार करना आंसर मत दे दीजिएगा, दिल का काम प्यार करना नहीं होता है, ठीक है, दिल के और भी बहुत सारे काम होते हैं, उसको देख के आंसर करिए। चलिए जल्दी से जवाब दीजिए quickly, five seconds, five four three two one zero and time's up. देखिए किडनी का काम होता है एक्सक्रीशन, ठीक है, मतलब किडनी अगर खराब है आपकी, किडनी फेलियर है अगर, तो बहुत ज्यादा आपको एक्सक्रीशन, जो एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है हमारा, उसका मेन पार्ट होता है किडनी। तो उसी तरीके से जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है हमारा, उसका मेन पार्ट होता है हार्ट, ठीक है। तो सर्कुलेटरी सिस्टम सर्कुलेशन के लिए काम करता है हार्ट, प्यार करने के लिए, दिल लगाने के लिए काम नहीं आता है दिल। सिर्फ और सिर्फ एक काम होता है हार्ट का, और वो होता है आपका ब्लड सर्कुलेशन। तो option number C becomes the correct answer, ठीक है, ब्लड सर्कुलेशन है।
ये जो बॉलीवुड मूवीज और ये जो गाने हैं ना, इन सबसे क्या लगता है दिल का सिर्फ एक काम है प्यार करना। नहीं, दिल का ये काम है मेन ब्लड सर्कुलेशन, ये हो गया ना बंद तो जितना भी प्यार और मोहब्बत है ना सब की सब चली जाएगी एक बार में, अगर ये काम बंद हो गया तो। तो ब्लड सर्कुलेशन है मेन काम दिल का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए और जवाब दीजिए। Lizard is related to reptiles in the same way toad is related to what? Lizards यानी कि छिपकली होती है एक तरीके की रेप्टाइल, रेप्टाइल फैमिली की मेंबर होती है, रेप्टाइल स्पीशीज की मेंबर होती है। तो टोड यानी कि जो आपका फ्रॉग होता है बेसिकली, वो किसका मेंबर होता है बताओ भाई? वर्टिब्रे, रेप्टाइल्स, मैमल्स या फिर एम्फीबियंस? क्विकली, एम्फीबियंस होता है ना, amphibians, option number D becomes the correct answer of this question, right? Amphibian है सही आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। बिहू, असम, ओनाम, व्हाट? अब मैंने क्या बोला था कि आपके क्वेश्चंस रिलेटेड होने वाले हैं, अगले जितने भी क्वेश्चन आप देखोगे आगे के क्वेश्चंस आपको जीके रिलेटेड भी मिलने वाले हैं। तो जीके रिलेटेड क्वेश्चन आपके सामने है, बिहू, असम, ओनाम, व्हाट? जल्दी से आंसर करिए क्विकली। चलिए, बिहू क्या है? डांस फॉर्म है असम का। उसी तरीके से ओनाम, ओनाम क्या है? ओ सॉरी, बिहू डांस फॉर्म नहीं, I am so sorry, I am so sorry, festival है जो सेलिब्रेट किया जाता है असम में। उसी तरीके से ओनाम क्या है? Onam is a festival that is celebrated in which of the following state? देखो सबको पता होता है कि ओनाम कहीं ना कहीं आपका साउथ की तरफ का फेस्टिवल है। अब ये साउथ की तरफ का जब फेस्टिवल दिमाग में आता है ना, तो ये दोनों ऑप्शन तो एलिमिनेट आपके हो ही जाते हैं, लेकिन जो सबसे आपके दिमाग में कंफ्यूजन आता है कर्नाटक और केरला, तो याद रखिएगा हमेशा कि केरला में सेलिब्रेशन होता है ओनाम का, ठीक है। Option number B is the correct answer. देखो ओनाम की तस्वीरें बचपन में देखे हो कभी? देखे होगे बचपन में तस्वीरें कभी, वो नाव वाव बनी रहती है, है ना, वही फेस्टिवल होता है आपका। ऑप्शन नंबर बी केरला में सेलिब्रेट किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, वॉल्केनो, अर्थ, सुनामी, what? चलो पांच सेकंड का सवाल, volcano, earth, tsunami, what? Quickly answer. Five, four, three, two, one, zero and time's up. देखो वॉल्केनो क्या है? वॉल्केनो एक ऐसा नेचुरल डिजास्टर है जो कि अर्थ में यानी कि पृथ्वी से होता है। भाई देखो इरप्शन होता है ना, एकदम से ज्वालामुखी निकलता है, तो वो अर्थ का एक नेचुरल डिजास्टर है। उसी तरीके से सुनामी, बाढ़ जो है आपकी, सुनामी जो है एक्चुअली में वो कहां पर आती है? ओशंस में आती है। ओशंस यानी कि महासागर, तो option number A ocean becomes the correct answer of this question, ठीक है। ओशन हो गया इस क्वेश्चन का सही जवाब। चलिए नेक्स्ट, अच्छा देखो अब देखो यहाँ पे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखो, badminton, shuttle, cricket and question mark. जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा इसका। Badminton, shuttle and cricket and question mark. सब के सब यहाँ पे क्रिकेट, जितने भी लड़के बैठे हैं सब क्रिकेट उन्होंने जरूर खेला होगा एंड मैक्सिमम लड़कियों ने बैडमिंटन जरूर खेला होगा। जल्दी से आंसर करिए पांच सेकंड में क्विकली। चलो five, Four, three, two, one, zero and time's up. देखो शटल कॉक जो होती है ना, शटल से उससे आप खेलते हो बैडमिंटन में, वो बेसिक आपका अगर शटल नहीं होगी बैडमिंटन खेल ही नहीं पाओगे। उसी तरीके से क्रिकेट है, अगर बॉल नहीं होगी तो नहीं खेल पाओगे। बॉल यानी कि option number B becomes the correct answer. ठीक है, बी हो गया क्वेश्चन का सही जवाब। पिच कुछ लोग कह रहे हैं, नहीं पिच तो वो जगह है, पिच तो जैसे स्टेडियम है आपका, पिच तो वो ग्राउंड है जो कि आप खेलते हो। बैडमिंटन और शटल तो दोनों पार्ट हैं बैडमिंटन के ना, इसी वजह से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, एस्ट्रोनॉमी रिलेटेड है स्टार से, जियोलॉजी किससे रिलेटेड है? जल्दी से बताइए, एस्ट्रोनॉमी अगर रिलेटेड है स्टार से तो जियोलॉजी किससे रिलेटेड है? Quickly answer, five seconds, come on. Five, four, three, two, one, zero and time's up. Astronomy मतलब स्टडी ऑफ स्टार्स, उस तरीके से जियोलॉजी का मतलब होता है भूविज्ञान। भू यानी कि भूमि, भूमि यानी कि आपका अर्थ, यानी कि option number C Prithvi becomes the correct answer of this question. Earth की स्टडी को हम जियोलॉजी कहते हैं। ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Giant dwarf genius what? Quickly answer, five seconds, come on. Five, four, three, two, one, zero and time's up. Giant मतलब एकदम ही बड़ा, extremely big in size. Dwarf मतलब बौना, एकदम छोटा। तो ये क्या है, ये दोनों भी एंटोनिम्स के पेयर हो गए। यहां गिवन है ऑपोजिट एंटोनिम्स के पेयर, तो जीनियस मतलब जो एकदम बुद्धिमान है उसका ऑपोजिट क्या होगा, एकदम बेवकूफ, यानी कि idiot. Option number A idiot, बेवकूफ बिकम्स the correct answer. ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। चिपको मूवमेंट, सुंदर सुंदरलाल बहुगुणा, उसी तरीके से नर्मदा बचाओ आंदोलन। अब बताओ, जीके का क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर देख, जल्दी से क्वेश्चंस को देखो और आंसर करो फटाफट से। <clears throat> क्विकली आंसर, फटाफट से बताओ भाई, पांच second, five, four, three, two, one, zero and time's up. यार चिपको मूवमेंट सुंदरलाल बहुगुणा रिलेटेड है, इन्होंने ओरिजिनेट किया था चिपको मूवमेंट को, इन्होंने इन्हीं की वजह से चिपको मूवमेंट एक्चुअली में इतना सक्सेसफुल बन पाया, इन्होंने किया। उसी तरीके से नर्मदा बचाओ आंदोलन, गलत आंसर्स आ रहे हैं, सब गलत आंसर आ रहे हैं। Maximum of students are saying Vinoba Vinoba Bhave, नहीं, आंसर है आपका मेधा पाटकर, ऑप्शन नंबर डी है करेक्ट आंसर। शिकायत होगी, इसकी शिकायत जरूर होगी, जितने भी यहाँ पे स्टूडेंट्स गलत आंसर कर रहे हैं ना, सबकी शिकायत होने वाली है अमन सर से। चलिए एकदम सही जवाब है option number D is the correct answer. ठीक है, चलिए west, north east and south what, अब बताओ इसका आंसर। वेस्ट अगर रिलेटेड है नॉर्थ ईस्ट से तो साउथ किससे रिलेटेड है?
चलो <clears throat> बताओ फटाफट से, पांच सेकंड का सवाल है, पांच second, five four three two one zero and times up. देखो अब अगर डिस्टेंस डायरेक्शंस आप देखो यार, north south east and west, बोला है वेस्ट रिलेटेड है नॉर्थ ईस्ट से। वेस्ट से पहले हमने 90 डिग्री कवर करके गए नॉर्थ पे, और नॉर्थ ईस्ट मतलब 45 डिग्री और कवर किया। कितना टोटल डिग्री हम घूमे? 135 डिग्री घूमे हम, ठीक है, 135 डिग्री क्लॉकवाइज। अब देखो साउथ से कितना घूमेंगे, साउथ से भी 135 डिग्री घूमेंगे क्लॉकवाइज। साउथ से 135 डिग्री अगर हम क्लॉकवाइज घूमे तो हम 90 डिग्री कवर किया वेस्ट तक और 45 और घूम गए, मतलब कितना आ गया हमारा नॉर्थ वेस्ट, यानी कि option number B north west becomes the correct answer to this question. B north west is the correct answer, ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन मतलब हमारा अब नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं, हमने क्वेश्चन कवर किए 29 और अब हम आने वाले हैं अपने इस session के दूसरे अध्याय पर। दो अध्याय दो टॉपिक्स होने वाले थे ना इस session में। पहला था word classification, दूसरा पहला था word analogy, दूसरा था word classification. Word analogy हमने कंप्लीट कर दिया, अब स्टार्ट होने जा रहा है हमारा word classification. उससे पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है जो मुझे आप लोगों के लिए करनी है गाइज। यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट्स हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन है कि हम लोग lab मेंबर्स कैसे बन सकते हैं, lab मेंबर्स कैसे ज्वाइन करें, lab मेंबरशिप कैसे ज्वाइन करें। देखिए सिंपल सा एक प्रोसेस है। आपने learn with Aman and Barkha lab आपने सर्च किया यूट्यूब पे, आपको चैनल खुल के आ गया। सब्सक्राइब का जो बटन होता है ना यार, आप देख सकते हो सब्सक्राइब के बटन के बगल में दिया है ज्वाइन का एक बटन। ये जो ज्वाइन है ना, इस पे आपको ज्वाइन करना है। आप ज्वाइन करोगे, आपके पास दो ऑप्शंस आएंगे, lab member and lab lover. दोनों के ही अलग अलग बेनिफिट्स हैं। lab लवर के बेनिफिट्स जो क्या है, देखो lab लवर में ऑब्वियसली ज्यादा बेनिफिट्स हैं आपके, तो lab लवर अब आप बन गए। अब कई सारे स्टूडेंट्स का ये कंफ्यूजन है कि मैम मैं lab लवर तो बन गया, लेकिन उसके बाद मुझे आ नहीं रहे हैं, मुझे उसके बेनिफिट्स नहीं मिल रहे हैं। कैसे मिलेंगे जब तक आपने ये कम्युनिटी नहीं ज्वाइन करी है? देखिए आपने lab लवर, आपने पेमेंट कर दिया, सब कुछ हो गया, लेकिन जो मटेरियल मिलना है lab लवर्स को वो कहां से मिलेगा? आप जाओगे, ये खुल के आ जाएगा आपके सामने, यूट्यूब का पूरा का पूरा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। वहां पे एक ऑप्शन आता है कम्युनिटी का, ये कम्युनिटी का ऑप्शन है। कम्युनिटी के ऑप्शन में ये सामने खुल के आ गया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, तो प्लीज जाइए मत, इसको देख के जाइए। वहां पे आ जाएगा ये खुल के, ये एक फॉर्म का लिंक है, ठीक है, ये फॉर्म है। Dear members please fill out the forms so that lab can send you the material on daily basis. Daily basis पे मटेरियल आपको मिल सके। ये फॉर्म आप खोलोगे, एक सिंपल सा फॉर्म है, नाम भरना, ईमेल आईडी भरनी और एक दो चीजें जो और पूछी जाई गई हैं अगर तो भर दो उसको और फॉर्म सबमिट कर दो। जब तक फॉर्म नहीं सबमिट करोगे तब तक आपको मटेरियल मिलेगा ही नहीं, इसीलिए फॉर्म जरूर इसका सबमिट कर दीजिए। दूसरी चीज मैं आप लोगों को बताऊं कि सैटरडे को होने वाला है आप लोगों का एक गजब का मॉक टेस्ट, ठीक है, गजब का मॉक टेस्ट होने वाला है। और मॉक टेस्ट के साथ ही साथ जितने भी यहाँ पे lab लवर्स हैं उन सबको मिलने वाला है एक बहुत ही बढ़िया सा असाइनमेंट, एक फुल लेंथ का मॉक टेस्ट मेरी तरफ से मिलेगा जितने भी lab लवर्स हैं। तो मैं आप लोगों को बता रही हूँ ये आपको मिलेगा मंडे को। तो मंडे को, सैटरडे को मेरा मॉक टेस्ट होगा, मॉक टेस्ट के बाद आपको असाइनमेंट मिलेगा मंडे को दोपहर में दो बजे। तो जितने भी लोग यहाँ पे हो यार, सब के सब एक बार lab लवर्स की मेंबरशिप जरूर ले लीजिएगा, जिससे कि आपको देखो बहुत सारे आपको बेनिफिट्स मिलते हैं। आपको डेली बेसिस पे करंट अफेयर्स, आपको वीकली बेसिस पे करंट अफेयर्स, आपको मंथली बेसिस पे करंट अफेयर्स मिलते हैं। आपको इंग्लिश हो गया, क्वांट्स हो गया, रीजनिंग हो गया, आपका जीके हो गया, जीएस हो गया, सबके असाइनमेंट्स, सबके पीडीएफ्स। और सब, ऐसा नहीं है जो फ्री पीडीएफ आपको मिलता है टेलीग्राम पे वो नहीं मिलेगा, वो तो मिलेगा क्लास का पीडीएफ। अपार्ट फ्रॉम that जो एक्स्ट्रा चीजें हैं, जो असाइनमेंट्स हैं, यहाँ पे आप पढ़ते हो थोड़े से क्वेश्चंस, आपको प्रैक्टिस के लिए पचास क्वेश्चंस और दे दिए गए। lab लवर्स के लिए बेनिफिट्स हैं ये सारे, तो आप lab लवर्स की मेंबरशिप जरूर खरीदें आज के आज, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं अपने इस पे क्वेश्चन पे, ठीक है। चलिए अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट अध्याय पे। जैसे कि मैंने बोला हमारे इस session का दूसरा अध्याय स्टार्ट हो चुका है, word classification. अब word classification का पहला क्वेश्चन आपके सामने है, petal, stamen, sepal and seed. चलिए जल्दी से आंसर करिए इस क्वेश्चन को फाइव सेकंड्स में। Quickly answer in five seconds, come on. Five, four, three, two, one, zero and time's up. मैं पानी पी लूं नहीं तो मेरा गला बैठ जाएगा यहीं पे। चलिए जल्दी से बताइए, पेटल, स्टेमन, सीपल और सीड में क्या कौन सा ऑड वन आउट है? <clears throat> चलिए देखो, पेटल यानी कि पंखुड़ी, स्टेमन और सेपल, ये तीनों जो चीजें हैं ना, these are parts of a flower, लेकिन सीड जो है बीज, it is not a part of flower, इसीलिए सीड हो गया आपका ऑड वन आउट, ठीक है। D seed becomes the correct answer, odd one out. Next question पर आते हैं, ऋग्वेद, आयुर्वेद, सामवेद और यजुर्वेद। पांच सेकंड का सवाल है भाई, जल्दी से आंसर करो, come on. Five, four, three, two, one, zero and time's up. जल्दी से बताइए, ऋग्वेद, आयुर्वेद, सामवेद और यजुर्वेद। भाई चार वेद होते हैं आपके, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। ये आयुर्वेद इज अ बेसिकली एक यार इट्स अ क्या बताया जाए, it's a medical science Ayurveda आपका, और बाकी आपके वेद्स है, ठीक है। तो इसीलिए आयुर्वेद हो गया आपका odd one out. Next question पर आते हैं, option number B, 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 B है सही आंसर। डी कैसे दे रहे हो ऑप्शन में? डी नहीं है, बी है सही आंसर। चलिए next question, rectangle, square, triangle और rhombus. Again five seconds question, five, four, three, two, one, zero and time's up. Triangle आपका तीन लाइंस वाला एक फिगर है, बाकी रेक्टेंगल भी आपका चार, स्क्वायर भी आपका चार, रोम्बस भी आपका चार लाइन वाला फिगर है, बाकी सब आपके क्वाड्रिलेटरल हैं, सिर्फ ट्रायंगल आपका तीन लाइन वाला फिगर है, तो ट्रायंगल हो गया आपका ऑड वन आउट, ठीक है। ट्रायंगल ऑड वन आउट हो गया, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, कार्ट, रिक्शा, टैक्सी और टोंगा। जल्दी से बताओ भाई, quickly, five seconds, five, four, three, two, one, zero and time's up. Cart यानी कि बैलगाड़ी, इंसान खींचता है।
रिक्शा, रिक्शे जो वाले होते हैं, बैटरी वाले रिक्शे की बात नहीं हो रही है, ये जो ओरिजिनल रिक्शे चलते हैं जिसमें बेचारा एक रिक्शे वाला खींचता रहता है और अगर कहीं कोई बहुत भारी भरकम सा पैसेंजर बैठ गया तो बेचारे की तो हालत ही खराब हो जानी है। तो एक रिक्शा भी इंसान ही खींचता है। टोंगा, जितने भी टांगा होते थे पुराने जमाने में, अभी भी चलते हैं। अगर आप जाओ ताजमहल विजिट करने तो बाहर मेन एंट्रेंस से लेके अंदर ताजमहल तक टांगा ही मिलेंगे आपको, या तो आप पैदल जाओ या तो टोंगा से जाओ। तो ये भी इंसान ही चलाते हैं। बची बात टैक्सी की, तो ये होता है मतलब यार ये तो एक वो है, एक व्हीकल है आपका जो कि इंसान ड्राइव करता है, इंसान एक्चुअली में पुल नहीं करता है। तो बाकी तीनों के कंपैरिजन में सी हो जाएगा आपका ऑड वन आउट, ठीक है, सी ऑड वन आउट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, <clears throat> वाइन ग्रेप्स। चलो इस सवाल को पढ़ो क्योंकि यहाँ पे ऑप्शंस आपके उसमें हैं, पेयर में है। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्विकली। चलिए इसको पॉज करते हैं। Wine, grapes, paper pulp, shoe leather, wheat crop. आप देखो वाइन जो है वो ग्रेप्स से बनती है, ठीक है, पेपर वो पल्प से बनता है, शूज लेदर से बनते हैं, लेकिन वीट और क्रॉप, वीट क्या है? वीट एक तरीके की क्रॉप है, वीट एक तरीके की फसल है। तो ये आपका ऑड वन आउट हो गया। Option number D becomes the correct answer to this question. Paper pulp सही है, ऑप्शन नंबर डी है सही आंसर। चलिए next question, violet, blue, green, white, quickly answer जल्दी से, five seconds, five, four, three, two, one, zero and time's up. Violet, blue, green, देखो यार रेनबो जानते हो? रेनबो कलर्स क्या होते हैं? विब, ये होते हैं कलर्स रेनबो के, विबग्योर। वायलेट भी रेनबो का कलर, ब्लू भी रेनबो का कलर, ग्रीन भी रेनबो का कलर, लेकिन व्हाइट आपका रेनबो का कलर नहीं होता है, तो व्हाइट हो गया आपका ऑड वन आउट, ठीक है, white odd one out, D becomes the correct answer. Mason, wall, cobbler, shoe, farmer, crop, chef, cook, जल्दी से बताओ क्विकली, जल्दी से आंसर करिए इसका। Come on, five seconds, five, four, three, two, one, zero and time's up. देखो यार, मेजन, वॉल, मेजन कौन होता है? मिस्त्री। मिस्त्री दीवार बनाता है, तो जो दूसरी वाली चीज है वो पहला वाला इंसान बना रहा है, ठीक है। शू, जूते एक मोची बनाता है। कुक, फार्म, जो कुक है, जो अब आप देखो यहाँ पे शेफ जो है वो कुक, फार्मर और क्रॉप और शेफ और कुक। अब आप देखो जो कुक है वो भी करता है ना, फार्म, जो आपका शेफ है वो खाना बनाता है, ठीक है, वो फूड कुक करता है, फूड कुक करता है। यहाँ क्या लिखा है? खाना पकाना, ये तो उसका काम हो गया, ये तो उसका काम हो गया। ऑप्शन नंबर सी, फार्मर भी क्रॉप उगाता है, लेकिन शेफ कुक करता है, ये उसका काम हो गया। बाकी सारी चीजें लिखी हैं जो चीजें वो बनाता है। यहाँ पे अगर फूड लिखा होता, ठीक है, तो ये हमारा हो जाता, ये हमारा सेम में आ जाता, लेकिन यहाँ पे D becomes the correct answer to this question. चलो भाई इस क्वेश्चन पर आ जाओ। Rose, lotus, marigold and lily.
ये बढ़िया सवाल है, दिमाग लगाने वाला सवाल है, जल्दी से आंसर करो फटाफट से इस क्वेश्चन का। Quickly guys answer in five seconds, five four, अच्छा टाइमर तो चल रहा है ऊपर, जल्दी से आंसर करो। देखो यार, रोज, लोटस, मारीगोल्ड और लिली, ये चारों ही फूल हैं, बहुत ही सुंदर सुंदर से अच्छे से फूल हैं, जिसमें लिली सबसे महंगा आता है, ठीक है। लेकिन आप देखो अगर गुलाब भी आपका पौधे में उगता है, मारीगोल्ड भी, लिली भी, लोटस इकलौता ऐसा फूल है आपका इनमें से जो कि कहाँ उगता है, कमल कीचड़ में खिलता है, पानी में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी लोटस हो गया आपके क्वेश्चन का ऑड वन आउट, सही आंसर इस क्वेश्चन का, ठीक है, बी है सही answer. Next question, metre, furlong, yard and acre, जल्दी से बताओ आंसर, क्विकली आंसर करिए इस क्वेश्चन का। मीटर, फरलॉन्ग, यार्ड और एकड़, जल्दी से बताओ भाई। देखो मीटर से आप डिस्टेंस मेजर करते हो, फरलॉन्ग से भी, यार्ड से भी। एकड़ जो होता है ना, एरिया मेजर करने के लिए काम आता है, कितने एकड़ की जमीन है, ठीक है, एरिया मेजर करता है ना एकड़। तो option number D area acre becomes the correct answer of this question, right, D becomes the correct answer. चलो भाई, कुछ लोग यहाँ पे आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी फरलॉन्ग, है ना। तो यहाँ पे जिनको नहीं पता है वो देख लो भाई, जो फरलॉन्ग होता है बेसिकली ये 200 यार्ड्स जो होते हैं ना आपके, यार्ड का ही एक यूनिट है, basically it is eight times of a mile. एक मील यानी कि लगभग आप कह सकते हो 220 यार्ड के बराबर होता है एक फरलॉन्ग। अगर नहीं पता है, for your general information I am telling you, ये एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है जो मैं दे रही हूँ। फरलॉन्ग, एक फरलॉन्ग is लगभग 8 टाइम्स ऑफ अ माइल, यानी कि लगभग आपका 220 यार्ड, तो यार्ड की ही एक तरीके से एक्सटेंडेड यूनिट है, और एकड़ आपका एरिया मेजर करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए और जवाब दीजिए, लीमा, एल्जियर्स, न्यूयॉर्क और टोक्यो। चलो 10 सेकंड का सवाल है, जल्दी से आंसर करिए। Quickly answer this question, A B C D. चलिए आप यहां पे देखते हैं क्वेश्चन में क्या लिखा है। चार जगह के नाम गिवन थे, ठीक है, Lima, L Algiers, New York and Tokyo. New York को छोड़ के बाकी सब कैपिटल्स है, ठीक है। लीमा क्या है? पेरू की कैपिटल। एल्जियर्स है अल्जीरिया की कैपिटल, और टोक्यो तो यार जग फेमस है, जापान की कैपिटल। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका New York, it is not a capital city. New York हो गया आपके क्वेश्चन का सही आंसर। यार ये पता नहीं है आप लोगों को, जीके कमजोर है आप लोगों की, ठीक है, ऐसे बोलता नहीं, बोलते नहीं है, बुद्धि तेज है तुम्हारी, वैसे ही जीके कमजोर है तुम्हारी, आप लोगों की। I mean सिर्फ एक पर्सन को मैं नहीं पॉइंट आउट कर रही हूँ, जिन्होंने भी न्यूयॉर्क आंसर किया उनकी नहीं, बाकी सबकी जीके कमजोर है थोड़ी सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन, फ्लूट, गिटार, सितार और वायलिन, जल्दी से बताइए क्या होगा इसका answer. Quickly, five seconds, five, four, three, two, one, zero and time's up. समय समाप्त। ऐसे छुर फुर से आपका समय समाप्त हो जाता है जल्दी से, इतनी जल्दी, क्योंकि यार पांच पांच सेकंड के तो सवाल हैं आपके जो दिख रहे हैं आपको। गिटार में भी होते हैं तार, ये ये ना सोचिएगा ये गिटार में टी ए आर वाला तार, नहीं, I am talking about the strings, जो स्ट्रिंग्स होते हैं ना, ऐसे ऐसे करके गिटार से आवाज आती है, स्ट्रिंग्स होते हैं। सितार में भी स्ट्रिंग्स होते हैं और वायलिन में भी स्ट्रिंग्स होते हैं। जो फ्लूट है आपका बांसुरी, ये एक माउथ, एक आपका एयर वाला ऑर्गन, एक आपका एयर वाला म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। बाकी सब आपके स्ट्रिंग्स वाले म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं। तो आपका option number A flute becomes the correct answer, बांसुरी जी। Next question, biscuit, chocolate, cake, bread, जल्दी से आंसर करो फटाफट से, क्विकली, फाइव सेकंड्स अगेन, फाइव, फोर। और यार वीडियो को जितने भी लोग यहाँ बैठे हो सबके सब लाइक करो यार, कम से कम एक बार। जो लोग लाइक कर चुके हैं बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं किया फटाफट से लाइक कर दो वीडियो को। बिस्किट, चॉकलेट, केक, ब्रेड, सबको ये जो आपका बिस्किट है वो भी बेक किया जाता है, केक भी बेक होता है, ब्रेड भी बेक होती है, लेकिन चॉकलेट इकलौता ऐसा प्रोडक्ट है इन चारों में से जो कि बेक नहीं किया जाता है, चॉकलेट बेक नहीं होती है। तो B is the correct answer of this question. Next question पर आते हैं, पोटेशियम, सिलिकॉन, जिरकोनियम या फिर गैलियम, बताइए। ये क्वेश्चन बढ़िया है, इसके लिए मिलते हैं आपको दस सेकंड। ये क्वेश्चन आपका बढ़िया है, दस सेकंड का समय लीजिए और आंसर करिए। पोटेशियम, सिलिकॉन, जिरकोनियम या फिर गैलियम, क्या होगा इसका आंसर? यहां पे ऑप्शन नंबर ए पोटेशियम को छोड़ के बाकी सारे ही, ये जो तीनों ही आपके ऑप्शंस है ना, चाहे सिलिकॉन हो, चाहे जिरकोनियम हो, चाहे आपका गैलियम हो, all these metals are used in semiconductor devices. जो आपकी सेमीकंडक्टर, ये आपका एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता ना, अगर आप फिजिक्स में बहुत अच्छे हो तो, तो चलो आप कर लेते हैं, आप अपने बीटेक बीटेक कर रखा है या फिर आपकी अच्छी खासी नॉलेज है या फिर आप टेंथ ट्वेल्थ के बच्चों तक को फिजिक्स पढ़ाए हो कभी, टेंथ की फिजिक्स तक आपको बहुत बढ़िया से आती है, तो आप क्वेश्चन अलग कर लेते हैं। अदरवाइज ये क्वेश्चन इतनी जल्दी ना होता, मैं बता रही हूँ पर्सनली, मैं बता रही हूँ कि ना हो पाता इतना जल्दी ये क्वेश्चन। सिलिकॉन, जिरकोनियम और गैलियम आपके सेमीकंडक्टर डिवाइसेस में यूज किए जाने वाले मेटल्स हैं। पोटेशियम आपका वो मेटल नहीं है जो सेमीकंडक्टर डिवाइस में यूज हो, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए पोटेशियम हो जाएगा आपका ऑड वन आउट। ठीक है, A is the correct answer of this question. Ji बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, find the odd word, curd, butter, oil, cheese. जल्दी से बताइए, खाने पीने वाली इतनी चीजें आ रही है ना आज ऑप्शन में, मतलब ब्रेड, बिस्किट, गजब। चलो जल्दी से आंसर करो क्वेश्चन का। Come on, five seconds again, five, four, three, two, one, zero and time's up. Curd, butter और चीज तीनों ही मिल्क के, दूध के बाय प्रोडक्ट्स हैं। कर्ड दही भी दूध से बनता है, बटर भी और चीज भी, लेकिन oil is not a by product of milk, इसीलिए ऑयल हो गया आपके क्वेश्चन में odd one out. C oil is the correct answer. जी बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, असैसिनेट, किल, किडनैप, स्टैब। जल्दी से बताइए, five seconds again, five, four, three, two, one, zero and time's up. आप अगर देखो असैसिनेट से इंसान क्या करता है, असैसिनेशन का मतलब होता है हत्या करना, मार देना। किल का मतलब भी मार देना, स्टैब का मतलब ही छुरा भोग भोग के मार देना, लेकिन kidnap is not not an act of killing. इन सबसे तीनों से इंसान मर जाता है, किडनैप करने से इंसान मरता नहीं है। तो option number C kidnap becomes the correct answer of this question. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, फुटबॉल, वॉलीबॉल, क्रिकेट और चेस। जल्दी से आंसर करिए, क्विकली, फटाफट आंसर करिए। <clears throat> Five seconds, five, four, three, two, one, zero and time's up. चाहे देखो फुटबॉल हो, चाहे वॉलीबॉल हो, चाहे क्रिकेट हो, तीनों ही हैं आपके आउटडोर गेम्स। बारिश होगी तो बाहर खेल पाओगे क्या? नहीं खेल सकते ना, तीनों आपके आउटडोर गेम्स हैं। चेस है आपका एक इंडोर गेम, तो option number D chess becomes the odd one out. Odd one out बताना था ना आपको, ऑड वन आउट चेस हो गया। चलिए next, mother, friend, sister, father. जल्दी से बताओ भाई, मदर माँ, फ्रेंड मित्र, सिस्टर बहन, फादर पिता, क्या है सही आंसर? क्विकली। माँ ब्लड रिलेशन है, सिस्टर एक ब्लड रिलेशन है, फादर एक ब्लड रिलेशन है, लेकिन आपका मित्र या फिर friend is not a blood relation, तो ऑप्शन नंबर बी हो गया आपका ऑड वन आउट। ठीक है, B becomes the correct answer. Next question देखिए, आईज, ईयर्स, हैंड्स और नोज। जल्दी से बताइए, ये क्वेश्चन बढ़िया है, ये सोच के आंसर करने वाला क्वेश्चन है। दस सेकंड तक सोचिए और तब जवाब दीजिए इस सवाल का। और लोग छोड़ के भागिए मत, जितने लोग बैठे हो फटाफट से लाइक करो वीडियो को, बढ़िया से अगर समझ में आ रहा है, एकदम मजा आ रहा हो आज आपकी क्लास में तो। देखो आंखें इंसान के पास कितनी होती हैं? दो। कान दो, हाथ दो, नाक सिर्फ एक। ठीक है, बाकी तीनों ऑप्शंस में जो ऑर्गन्स मेंशन्ड हैं वो आपकी दो हैं बॉडी में, दो के मतलब उसमें पैर में, लेकिन जो नाक है वो सबके पास एक ही होती है, जिसको दूसरों के मैटर्स में हमें नहीं घुसेड़ना चाहिए। एक ही नाक दी है भगवान ने, अगर उसको भी हम दूसरों के मैटर्स में पोक करेंगे तो सोचिए उनको कितना बुरा लगेगा। इसीलिए कृपया अपनी नाक अपने पास रखें। सो ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि सिर्फ एक है आपके पास, तो डी हो गया आपके क्वेश्चन का सही आंसर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, telescope, periscope, microphone and bioscope.
अब ये ना बोलिएगा कि सब में स्कोप लिखा है इसीलिए वो सारे एक तरफ और माइक्रोफोन आपका अलग हो गया, ये ना बोलिएगा। जल्दी से बताइए आंसर, क्विकली क्विकली आंसर करिए। Come on, five four three two one and time's up. देखो टेलीस्कोप आपका विजन से रिलेटेड है, पेरिस्कोप भी विजन से रिलेटेड है। एक्चुअली में आंसर आपका माइक्रोफोन ही है, लेकिन रीजन इसका ये नहीं है कि इसमें भी स्कोप, इसमें भी स्कोप और इसमें भी स्कोप है। माइक्रोफोन में तो कोई स्कोप ही नहीं है, इसलिए ये नहीं होगा सही आंसर। माइक्रोफोन एक्चुअली आपका साउंड, आपका वॉइस से रिलेटेड है, बाकी आपके विजन से रिलेटेड है, ठीक है। तो option number C becomes the correct answer of this question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Find the odd word, crust, mantle, core या फिर वॉल्केनो। जल्दी से बताइए, क्रस्ट, मैंटल, कोल या फिर वॉल्केनो। वॉल्केनो जल्दी से बताइए क्या होगा answer. Come on, five seconds, five four three two one zero and time's up. देखो यार, अर्थ के पार्ट्स होते हैं आपका क्रस्ट, मैंटल और कोर में इनर कोर और आउटर कोर, ये आपके पार्ट्स होते हैं अर्थ के, ठीक है। लेकिन volcano is not a part of earth. Volcano एक नेचुरल डिजास्टर है जो कि अर्थ में, मतलब अर्थ को, अर्थ को इफेक्ट करता है, अर्थ से निकलता है बेसिकली वॉल्केनो। तो option number D will be the odd one out, ठीक है। चलिए next question, rectangle, square, triangle और रोम्बस। यार ये तो बहुत ही आसान सा सवाल है, इसी तरीके का सवाल हमने पहले भी देखा था। रेक्टेंगल आपका चार लाइंस वाला एक फिगर है, क्वाड्रिलेटरल, स्क्वायर भी एक क्वाड्रिलेटरल है, रोम्बस भी एक क्वाड्रिलेटरल है, चार लाइनों से मिलकर बनता है, लेकिन ट्रायंगल आपका सिर्फ तीन लाइनों से मिलकर बनता है। तो ट्रायंगल सी त्रिभुज becomes the correct answer of this question, ठीक है। त्रिभुज इज द करेक्ट आंसर. समझ में आया सभी को? चलो भाई, अगर सबको समझ में आ गया तो आज की क्लास यहीं पे समापन करते हैं आज की क्लास का। याद रखिएगा जो मैंने चीज बताई है, याद रखिए। देखो समापन तो हो चुका है, लेकिन समापन के बाद मैं दो चीजें आप लोगों को बता दूं जो बहुत जरूरी है। कि पहली चीज, अब की बार सैटरडे को यार जितना हो सके ना इस चीज को स्प्रेड कर दीजिए। ये चीज वाली चीज स्प्रेड वाली चीज नहीं है, ये जो सैटरडे वाला मेरा मॉक टेस्ट है, सैटरडे को होने वाला है एक गजब का मॉक टेस्ट आप लोगों के लिए। रीजनिंग का सैटरडे को गजब का मॉक टेस्ट होगा साढ़े चार बजे, तो फोर थर्टी पी एम पे ये मॉक टेस्ट जरूर अटेंड करें। और जितने भी लोग यहाँ पर हैं, जितने भी स्टूडेंट्स अभी तक यहाँ वीडियो को देख रहे हैं, उनको मैं बता दूं कि ये मॉक टेस्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एकदम लेटेस्ट पैटर्न पर बेस्ड होने वाला है एंड सारे ही स्टूडेंट्स के लिए, सीजीएल सीएचएसएल हर स्टूडेंट के लिए ये बहुत अच्छे अच्छा एक स्पीड बूस्टर का भी काम करेगा ना, आपके रिवीजन में भी काफी हेल्प करने वाला है आपकी। पहली चीज तो ये याद रखिएगा। दूसरी चीज, जितने भी स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे, मैं उन सबको बोलूंगी कि भाई आज के आज आप lab लवर की मेंबरशिप खरीद लीजिए, क्योंकि आप लोगों को ना तो सिर्फ डेली बेसिस पे आप लोगों का नुकसान हो रहा है, मैं बता रही हूँ, डेली बेसिस पे आप लोगों को जो करंट अफेयर के न्यूज़लेटर्स होते हैं ना वो मिस हो रहे हैं।
वीकली मैगजीन आपकी मिस हो जाएगी, मंथली मैगजीन भी मिस हो जाएगी अगर ज्यादा लेट आपने किया तो। साथ ही साथ सारे सब्जेक्ट्स के आपको मिल रहे हैं असाइनमेंट्स। पढ़ाई कर रहे हो डेली बेसिस पे, यहाँ पे इतना समय दे रहे हो, प्रैक्टिस तो करोगे ना थोड़ी सी, तो प्रैक्टिस जरूर करिए, मेंबरशिप जरूर ले लीजिए lab लवर्स की। आईबी एसीआईओ के एग्जाम के लिए तो फिलहाल प्रिपरेशन चली रही है उस पर, और मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से जो मेरा मटेरियल होने वाला है ना असाइनमेंट के लिए, वो गजब होने वाला है। मतलब आप लोग सोच भी नहीं सकते हो। टॉप 50 नंबर सीरीज का कंपाइलेशन, टॉप 100 क्वेश्चंस, इस तरीके के सीरीज के 100 क्वेश्चंस का कंपाइलेशन आपको मिलने वाला है। सोचिए 100 क्वेश्चन मैं होमवर्क में देती हूँ ना, 100 क्वेश्चन कर लीजिएगा, मैं वो खुद होमवर्क भी आपको दे दूंगी। बस आप lab लवर की मेंबरशिप जरूर ले लीजिएगा। जितने भी लोग यहाँ बैठे हैं हर हाल में आपको lab लवर की मेंबरशिप लेनी ही है, मतलब कंपल्शन नहीं है, आप लोगों की चॉइस है, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगी कि जरूर ले लीजिए, क्योंकि ये जो सैटरडे को आपका मॉक टेस्ट होगा ना, इसके बाद एक गजब का असाइनमेंट आप लोगों का वेट कर रहा है, इसीलिए please do take the membership by Saturday. चलो मिलते हैं दोबारा से यार, अब हम लोग की मुलाकात होगी कल फिर से साढ़े चार बजे, तो साढ़े चार बजे दोबारा से मिलते हैं। याद रखिएगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करिएगा और सब्सक्राइब तो जरूर कर लीजिए। साथ ही साथ अगर आप लोगों को अनअकैडमी पे कंप्लीट batches चाहिए of SSC and bank, so do not forget to use the code study. Study code का आप यूज करोगे तो आपको इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा अपने सारे पैकेजेस पे, चाहे एक महीने का हो, तीन महीने का हो, छह महीने का हो, एक साल का हो या दो साल का हो, सारे पैकेजेस पे आपको बरखा मैम एंड अमन सर के जितने भी अपकमिंग batches हैं वो सब मिलेंगे आपको। Apart from both of these educators, India के सारे टॉप एजुकेटर्स से आपको पढ़ने का मौका मिलेगा अनअकैडमी प्लस पर if you take the subscription. तो सब्सक्रिप्शन जब भी लें स्टडी कोड का इस्तेमाल जरूर करें, इससे आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। और अगर आपको स्टडी कोड यूज करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो इंक्वायरी नंबर आपके सामने गिवन है, इस इंक्वायरी नंबर पे कॉल करें, आपकी क्वेरी रिजॉल्व कर दी जाएगी तुरंत। See you guys once again tomorrow at 4:30 PM sharp. Till then bye bye, take care, thank you.